नमस्कार, welcome to my YouTube channel Rcb15 medico vlogs में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे gall bladder and biliary disease के बारे में। जो क्या होता है कि काफ़ी सारे रिपोर्ट में ये चीज़ें होती हैं गाल ब्लैडर और बिलियरी डिजीज़ में, जैसे कि कोलेलिथियासिस एंड कोले कोलेंजाइटिस और कोलेसिस्टाइटिस एंड कोलेडोकोलिथियासिस। ये चार प्रकार के डिजीजेस होते हैं जो हमारे गाल ब्लैडर में होते हैं। और मेनली रूप से अगर चार प्रकार के जो डिजीज़ें होती हैं तो ये मैंने एक गाल ब्लैडर का डायग्राम बना रखा है, इसमें कुछ चीज़ें दर्शा रखी हैं, फिर उसके बाद नीचे फिगर बनाया है हमने, डेफिनेशन दिया है। तो आइए आइए जानते हैं कि एक एक चीज़ के बारे में हम जानते हैं। और एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि ये चार चीज़ें मैं लिखी हूँ, लिखा हूँ सॉरी, इन चार चीज़ों में, इन चार जो नंबर मैंने लिखा एक दो तीन चार, इन चारों में मैंने वर्सेस करके इसलिए लिखा है ताकि इनके बीच में मैं डिफरेंस बता सकूं, ठीक है। तो आज मैं अभी एक फिगर के बारे में बता रहा हूं, लेकिन एक ही पार्ट के मैं बारे में अच्छी तरीके से बताऊंगा। और जैसे मेरे नेक्स्ट वीडियो आते रहेंगे उन नेक्स्ट वीडियो में मैं हर पार्ट के बारे में बताऊंगा। जैसे फर्स्ट पार्ट हमारा है, फर्स्ट पार्ट, जैसे फर्स्ट पार्ट ना कह करके मैं एक पार्ट के बारे में कह रहा हूँ कि कोलेलिथियासिस, कोलेलिथियासिस एंड कोलेंजाइटिस और कोलेडेकोलिथियासिस एंड कोलेसिस्टाइटिस। तो अभी मैं सिर्फ कोलेंजाइटिस के बारे में बताता हूँ। और कोलेंजाइटिस के बारे में मैंने फिगर बनाया है, डेफिनेशन यहाँ पे लिखा है, और कुछ चीज़ें ये बताऊंगा कि जिसमें रिपोर्ट में जो जो भी रिपोर्ट होती है उस रिपोर्ट में ये चीज़ें दी जाती है। कोलेंजाइटिस अगर देता है तो क्या दिक्कतें होती है, उससे पेशेंट को क्या दिक्कत होती है और इसे कैसे हम पढ़ें। तो आइए जानते हैं। ये हमारा है गाल ब्लैडर, यानी हमारा ये लिखा है, मैंने लिखा है फर्स्ट चैप्टर, यानी इसका मतलब ये कि मैं मैं फर्स्ट चैप्टर यानी इसका जो है गाल ब्लैडर का मैं फर्स्ट चैप्टर बनाया हूँ। और लगभग तीन से चार पाँच चैप्टर चैप्टर में बनाऊँगा, काफ़ी सारे वीडियो इस पे बनाऊँगा। तो पहला वीडियो हमारा यही है, फर्स्ट वीडियो है जिसमें आपको मैं बताता हूँ कि कोलेलिथियासिस, कोलेलिथियासिस जो है एक डिजीज़ हो गया। दूसरा डिजीज़ है cholangitis and cholecystitis and choledocholithiasis. अब मैं सिर्फ इसके बारे में बताऊंगा, कोलेंजाइटिस के बारे में। तो देखते हैं, पहले गाल ब्लैडर को समझ लेते हैं। ये हमारा गाल ब्लैडर है, ठीक है। मेनली रूप से हमारा ये गाल ब्लैडर होता है, ये उसके common bile duct होती हैं, ये ये नली की नलियाँ होती हैं, यानी common bile duct होती हैं। जैसे कि ये गाल ब्लैडर हो गया।
और ये जो फॉर्मेशन जो बना है इतना, ये हमारा है गाल स्टोन, ठीक है। तो मैंने इस चीज़, इस फिगर को इसलिए बना दिया है कि ताकि गाल स्टोन भी दिखा सकूं और common bile duct भी दिखा सकूं। यहाँ मैंने एक CBD शब्द लिखा है जो काफ़ी सारे रिपोर्ट में दिया रहता है। और सबसे पहले इस कोलेंजाइटिस को समझते हैं हम इस फिगर से, बहुत अच्छी अच्छे तरीके से समझेंगे। जैसे ये कोलेंजाइटिस है, कोलेंजाइटिस में एक शब्द होता है कोले। देखिए यहाँ भी लिखा होगा सी एच ओ लिखा होगा, यहाँ भी सी एच ओ है, यहाँ भी सी एच ओ एल ई है, यहाँ पे सी एच ओ एल ई है। तो ये मेडिकल टर्मिनोलॉजी टर्मिनोलॉजी में आ, कोले, इसको तीन पार्ट में बांटा गया है, कोले, एनजीओ एंड आइटिस। कोले का मतलब होता है कि बाइल और या गाल, ठीक है। कोले में होता है बाइल या गाल, और एनजीओ में होता है आपका वेजल्स एंड डक्ट होता है। ये फिगर से रिपोर्ट को समझने में बहुत इजी और आसानी होगी और इसके डेफिनेशन को भी समझने में बहुत आसानी होगी। तो फिगर से ही मैंने इसको समझाने की कोशिश किया है। तो इसमें कोले, कोले होता है आपका बाइल या गाल, एनजीओ मतलब होता है वेसल्स या डक्ट, और आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशंस। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ आइटिस लिखा है, फिर उसके बाद यहाँ आइटिस लिखा है। तो ये मान के चलिए कि इन दोनों में सेम ही चीज़ होगा, लेकिन स्टोन का फॉर्मेशन कैसे होता है वो अगले रिपोर्ट, अगले वीडियो में बताएंगे, प्लस उसके बाद इसके बारे में बताएंगे। तो ये सारी चीज़ें मिलती जुलती आपको रहेंगी, लेकिन इसमें थोड़ा थोड़ा डिफरेंस रहेगा, जो डिफरेंस रहेगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये हमारा इन्फ्लाम इन्फ्लाम इन्फ्लामेशन हो गया और ये हमारा गा <clears throat> बाइल या गाल हो गया, ठीक है। इन दोनों को मिला करके, कोले को और एनजीओ को मिला करके हमारा क्या बनता है, कोलेंजियो। कोले और एनजीओ को मिला करके हमारा क्या बनता है, कोलेंजियो। और कोलेंजियो में हमारा ये एक बाइल और ये इधर से डक्ट हो जाता है, तो Bile duct हो जाता है। कोलेंजियो में होता है Bile duct, ठीक है। कोलेंजियो में होता है Bile duct. और इस बाइल और डक्ट को मिला करके और एक आइटिस को मिला करके इसका मतलब होता है कोलेंजाइटिस, ठीक है। ये हो गया हमारा कोलेंजाइटिस। तो इसका हमने हमने संधि विच्छेद कर दिया, संधि विच्छेद। अब इसमें ये चीज़ें आपको समझ में आएंगी कहाँ से, अभी इस इधर बताएंगे, फिर इस फिगर में बताएंगे, ठीक है। अब जैसे डेफिनेशन में ये क्या लिखा है कि this is inflammation of bile duct, ठीक है। System carries bile from liver, okay, ठीक है। जो पाचन शक्ति में महत्वपूर्ण होती हैं, जो पित्त होती हैं, जो जो डक्ट होता है, जो Bile duct होती हैं, जो कैरीज करती हैं यानी ले जाती हैं Gall bladder into the first part of your small intestine, यानी छोटी आंत में। स्मॉल इंटेस्टाइन का मतलब होता है, इंटेस्टाइन मतलब होता है छोटी आंत, ठीक है। यानी फर्स्ट पार्ट जो हमारा होता है वो ले जाती है छोटी आंत में, फर्स्ट पार्ट वही छोटी आंत होती है, यानी पहले वही आता है, ठीक है। कोलेंजिया cholangitis is a cause by a bacterial infection. Cholangitis अगर जहाँ भी लिखा रहेगा तो आपको ये समझना है कि ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। कहाँ पे? तो गाल ब्लैडर में, गाल ब्लैडर में। और ये गाल ब्लैडर, ये जो ये हमारा जो नलिकाएं होती हैं इसमें हमारा इन्फेक्शन है। अब आपको मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ कि यहाँ पे लिखा है C B D, C B D लिखा है, और मैंने एक फिगर ये छोटा सा बनाया है यहाँ पे, यहाँ पे जो मैंने एक छोटा सा फिगर बनाया है और यहाँ पे लिखा है CBD. अब कोई भी रिपोर्ट आप देखिए, आपको रिपोर्ट में ये चीज़ें मिल जाएंगी, कोई भी अल्ट्रासाउंड के रिपोर्ट में आप निकालेंगे तो वहाँ CBD लिखा होगा, हर रिपोर्ट में CBD लिखा। CBD का मतलब होता है कॉमन, और बी का मतलब होता है, सी का मतलब कॉमन, बी का मतलब बाइल और डी का मतलब डक्ट, common bile duct. ये कॉमन बाइल अगर डक्ट कब रहेगा, जब रिपोर्ट के इम्प्रेशन में लिखा रहेगा कोलेंजी कोलेंजाइटिस। तो जब रिपोर्ट के इम्प्रेशन में अगर कोलेंजाइटिस लिखा रहेगा तो ये मान के चलिए कि common bile duct है पेशेंट को, ठीक है। ये चीज़ें हमारा क्लियर हो गया, ठीक है। अब इसके वजह से, इस कोलेंजाइटिस के वजह से कौन-कौन से कारण हो सकते हैं, कौन-कौन से पेशेंट को दिक्कतें होती है, कैसे डॉक्टर ऑब्जर्व करते हैं और कैसे उस चीज़ को पकड़ते हैं कि हाँ इस पेशेंट को ये चीज़ें होती है। अगर रिपोर्ट ना रहे तो, जैसे रिपोर्ट ना रहे, बिना विदाउट रिपोर्ट भी डॉक्टर एक्सपीरियंस जो जो डॉक्टर होते हैं वो विदाउट रिपोर्ट इस चीज़ को बता देते हैं कि आपको ये बीमारी है, वो लिख देते हैं पर्ची के डिस्क्रिप्शन में वो चीज़ें लिख देते हैं। तो वो अब मैं बताने जा रहा हूँ और ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं अब बताने जा रहा हूँ कि कैसे इस चीज़ को अनुभव करते हैं, ठीक है। तो उसके यूजेस से वो समझ जाते हैं, उसके जो सिम्टम्स होते हैं उससे समझ जाते हैं कि ये चीज़ें, ये प्रॉब्लम हो रही है तो इसका मतलब कौन सा डिजीज़ होगा। और मेनली रूप से यही डिजीज़ लिखते हैं डॉक्टर जो अल्ट्रासाउंड में लास्ट में इम्प्रेशन में ये चीज़ें देता है, कोलेंजाइटिस, ठीक है। अब मैं उसके बारे में बताता हूँ। अब हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि इसके सिम्टम्स क्या हैं, कैसे ये पहचाने जाते हैं, कोलेंजाइटिस कैसे पहचाने जाते हैं, जिसे डॉक्टर आपको देख करके बता देते हैं, पूछ के बता देते हैं कि हाँ आपको क्या दिक्कत है क्या नहीं दिक्कत है, ठीक है। तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि जैसे देखिए, may be cause may be cause fever, fever आ सकता है, एब्डोमेन पेन हो सकता है, abdomen pain upper abdomen pain भी हो सकता है एंड एब्डोमेन पेन भी हो सकता है। इसमें क्या होता है कि अपर एब्डोमेन पेन यानी यहाँ पे जो हमारा आ, कभी भी हमारा जो लीवर होता है वो लीवर के जस्ट लोअर पार्ट में हमारा गाल ब्लैडर होता है, ठीक है। तो upper abdomen, right side upper abdomen pain भी हो सकता है, ठीक है, नोजिया भी हो सकती है आपको, एंड वोमिटिंग होगी, ठीक है। तो डॉक्टर आपसे पूछेगा, जो आपको जो दिक्कतें आएंगी वो यही सब आएंगी, फीवर आएगा, एब्डोमेन पेन आएगा, नोजिया आएगा, वोमिटिंग आएगी, ठीक है। और by the way, by the way sometimes कभी कभी गैस, गैसेस फील्ड होंगे, यानी बाउल इन्फ्लामेशन होगा, कभी कभी गैसेस फील्ड्स भी इसके सिम्टम्स होते हैं। तो इन इन्हीं सिम्टमों से एक तरफ से इम्पोर्टेंट भी पार्ट है, जो डॉक्टर इस चीज़ को बताते हैं वो चीज़ें इम्पोर्टेंट भी है। तो इसी चीज़ को देख, इस, इसी चीज़ से पूछते हैं पेशेंट से, पूछ के इस चीज़ को बता देते हैं और इस इंफॉर्मेशन दे देते हैं कि आपको ये दिक्कतें होती हैं, और थोड़ा बहुत दिक्कत वो चीज़ें बताते हैं। बताने के बाद जो भी होता है मेडिसिन लिखते हैं, आपको अल्ट्रासाउंड के लिए भेजते हैं, अल्ट्रासाउंड भेजते हैं, उसमें जो चीज़ें आती हैं वो पहले ही जो ये एफिलिएटेड डॉक्टर यानी जो क्वालिफाइड डॉक्टर होते हैं वही सब बता पाते हैं, सबको ये चीज़ें अनुभव नहीं होती हैं, ठीक है। जो क्वालिफाइड डॉक्टर होते हैं वो क्या करते हैं, इस चीज़ को तुरंत पकड़ लेते हैं, तुरंत पकड़ के इस चीज़ को बता देते हैं। तो आज हम जानें किसके बारे में, तो कोलेंजाइटिस के बारे में, ठीक है, और ये फिगर के बारे में। अब नेक्स्ट हमारा जो वीडियो आएगा वो सेम इसी से रिलेटेड आएगा, इसके जस्ट अपोजिट कोलेसिस्टाइटिस के बारे में, ठीक है, कोलेसिस्टाइटिस के बारे में आएगा, ताकि जो वीडियो आएगा वो इससे ये समझ में आएगा कि हाँ आइटिस का मतलब इन्फ्लामेशन होता है और इस आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन, Bile duct इन्फ्लामेशन होता है। तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंट होगा जो हमारे नेक्स्ट वीडियो में आएगा, और ये दोनों चीज़ें अलग होती हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ डिफरेंस होता है, इससे डिफरेंस इसमें होता है। तो जो वीडियो आएंगी हर वीडियो में अलग, चारों वीडियो अगर आप देख सकते देख लेंगे तो अभी तो नेक्स्ट टर्म नेक्स्ट टर्म में पर डे एक वीडियो आएगा, तो वो चारों वीडियो अगर आप जो देख लेंगे तो कोई ऐसा रिपोर्ट नहीं होगा जो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो नमस्कार, प्रणाम, धन्यवाद।